नमस्कार दोस्तों नमस्कार दोस्तों, मैं नीतू शर्मा अपने चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मैं एक आज नया रेसिपी लेके आई हूँ, सर्दी का अचार, जो आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। आप लोग जानते हैं कि सर्दी के आगमन हो गया है, इससे पहले हम ये अचार बनाकर तैयार करके रख सकते हैं। ये अचार हमारे शरीर को बहुत फ़ायदा पहुंचाता है, बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है। जब भी मैं अपना नई रेसिपी अपलोड करती हूँ तो आप लोगों का फ़ोन कॉल और कमेंट मुझे बहुत प्रोत्साहित करती है। आप लोग इसी तरह मुझे प्रोत्साहित करते रहें ताकि नए नए रेसिपी मैं आपके समक्ष लेके आती रहूँ। सर्दी का अचार बनाने के लिए इन सामग्रियों को लेंगे। jimikand पाँच सौ ग्राम, jimikand जिसे जमीन का कंद कहते हैं, देसी भाषा में इसे oal कहते हैं और इंग्लिश भाषा में इसे elephant foot कहते हैं। यह बहुत ही रॉकिंग और शॉकिंग रूट है, वेजिटेबल है। इसका सब्जी, चोखा, अचार एवं चटनी भी बना बनता है। यह सुपर नेचुरल और मैजिकल वेजिटेबल है। इसमें कार्बोहाइड्रेट, मिनरल्स, विटामिन, प्रोटीन प्रचुर मात्रा में मिलता है। सौ ग्राम लहसुन, सौ ग्राम मिर्चा, दो सौ ग्राम adrak, नमक स्वाद अनुसार, चाट मसाला, सांभर मसाला, हल्दी, धनिया और लाल मिर्च, सरसों तेल। फ्रेंड्स, इसको काटने से बहुत इचिंग होता है, उसके लिए हम हाथों में ग्लव्स लगा लेंगे और इसको अच्छे से छिलके को उतारेंगे। ये देखिए फ्रेंड, ये छिलका हमने इस तरह से उतार लिए। उतारने के बाद इसके टुकड़े करेंगे। इसमें नमक और हल्दी लगा के छोड़ देंगे। दो से तीन घंटा इसको धूप में रख देंगे ताकि इसके पानी सारा निकल जाएगा। जैसे हम पहले से निका बना के ये तैयार करके धूप में रखें और इसको तैयार करके रख रखे हैं, आप देख सकते हैं।
अब इसको मिक्सी में ग्राइंड करेंगे सरसों के तेल के साथ। लहसुन जो पहले से छिल के और धूप में सुखा के रखे हुए हैं। ये मिर्चा मिर्चा भी हमने धो के और सुखा के रखे हैं। अदरक अदरक के छिलके उतार के बारीक बारीक काट के हमने धूप में सुखाए हैं। ये जितने पतले पीस काटिएगा मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड हो जाएगा इस तरह। इसी तरह मिर्चे को भी हम बारीक थोड़ा काट लेंगे ताकि मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड हो जाए। जो लहसुन छोटा है वो तो ग्राइंड ही हो जाता है, बड़े को थोड़ा छोटा छोटा टुकड़ा काट लेंगे। इसमें ये तीन से चार टुकड़ा ले लेंगे। थोड़ा अदरक, लहसुन और मिर्चा को लेके और सरसों के तेल पाँच से छः चम्मच इसमें डाल लेंगे बड़े चम्मच से, ताकि ये मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड हो जाए। इस तरह देखिए ग्राइंड हो गया एकदम बारीक। और इसी तरह जो बचा है सरसों के तेल के साथ हम सारा ग्राइंड कर लेंगे। अब इसमें मसाला मिलाएंगे। ये सांभर मसाला दो बड़े चम्मच, चाट मसाला दो से तीन बड़े चम्मच, हल्दी दो बड़े चम्मच, धनिया पाउडर, उसके बाद चाट मसाला दो बड़े चम्मच, नमक दो बड़े चम्मच। अब इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे।
इसमें काला जीरा और अजवाइन डालेंगे दो छोटे चम्मच, लाल मिर्च दो छोटे चम्मच, सरसों के तेल तीन बड़े चम्मच डालेंगे और इसको अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे। यह अचार को पंद्रह से बीस दिन धूप में रख दीजिए, उसके बाद आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ये रेसिपी अच्छा लगा फ्रेंड तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए और मेरे प्रोत्साहन को बढ़ाइए। जब मैं वीडियो अपलोड करती हूँ तो आप लोग का कमेंट, फ़ोन कॉल मुझे बहुत प्रोत्साहित करता है। आप लोग इसी तरह मुझे प्रोत्साहित करते रहे कि नया नया रेसिपी आप लोग को लोगों के लिए लेकर आती रहूँ। नमस्कार दोस्तों।